Hello everyone, welcome to my video. A replacement bride का एपिसोड नंबर ट्वेल्व का एक्सप्लेनेशन होगा। एपिसोड स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। हमने लास्ट बार तक देखा था थानुवाट और रुंग मूवी देखने के लिए मूवी हॉल गए हुए होते और रुंग तो भर भर के अपनी गंगा जमुना बहा रही थी। हमें दिखाया जाता है अभी वाले एपिसोड की स्टार्टिंग में रुंग और थानू बाहर आ जाते हैं मूवी देख के और उसके बाद थानू से बोलता है कि मैं कुछ खाने को लेके आता हूँ, तुम यहीं पर रहो, और उसके बाद वहां से चला जाता है। तभी वहां पर जो रूम का स्टेप ब्रदर था वान, वो भी आया हुआ था उसकी गर्लफ्रेंड नीडा के साथ। गर्लफ्रेंड तो नहीं, लेकिन ऐसे हैंग आउट करने के लिए नीडा मतलब वही नीडा जो फोन को हमेशा परेशान करती रहती है और जिसकी नजर वार के ऊपर है, और वो दोनों उसे देख लेते हैं। और जो वान है वो उसे बोलता है अपनी बहन को कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हारा पति कहाँ गया, ऐसा वो बोल के उसे छेड़ने लगता है। ये सुनने के बाद रुंग बोलती है कि तुम ऐसे दफा हो जाओ, मुझे तुमसे कोई बात बात नहीं करनी, मैं यहाँ पर ऐसे मूवी देखने आई थी, ऐसा वो बोल रही थी। और जो वान था वो बोलता है कि मैं बस तुम्हें ये चीज इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि प्लीज तुम अपने हस्बैंड को ये जरूर बता देना कि मेरे पापा और मेरी फैमिली से दूर रहे, ऐसा वो बोल रहा होता है। तभी वहां पर थानू आता है और वो बोलता है कि क्या है मतलब, हाँ क्या कहना चाहती हो। और उसके बाद वान बोलता है कि मैं बस वार्न कर रहा था अपनी बहन को। ये सुनने के बाद जो थानू है वो बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी ऐसी खोखली धमकी से मेरी बीवी डरती है, आखिरी बार कह रहा हूँ मेरी बीवी से दूर रहा करो, तुम्हारी अच्छी इंटेंशन भी मेरी बीवी के लिए बहुत हानिकारक है, मुझे पता है तुम, तुम्हारी मॉम और तुम्हारी बहन मेरी बीवी और उसकी फैमिली के लिए क्या सोचती हो मुझे अच्छी तरह से पता है, तो प्रेटेंड मत करो बोल के वो उसे वहां से भगा देता है। जो रूम है वो तो इतना खुश हो जाती है कि वो बोलती कि thank you so much पति रे बोल के उसे चिपक रही थी। थानो स्माइल करता है और उसके बाद रूंग और थानो वहां से चले जाते हैं। हमें दिखाया जाता है उनके चले जाने के बाद टीरा पूछती है कि ये थी कौन और मुझे ऐसा क्यों लगता है कि इसको मैंने कहीं देखा हुआ है। ये सुनने के बाद जो वान था वो बोलता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, रूंग और फोन मेरे स्टेप सिस्टर है, वो मिस्ट्रेस की बेटियां है, ऐसा वो मतलब झूठ बोलता है, असल में तो वो था मिस्ट्रेस का बेटा। और वो बोलता है कि तुम कैसे मिली होगी फोन से जो तुम रूम को देखने के बाद किसी की याद कर रही हो, ऐसा वो बोल रही थी। अब उसे थोड़ी पता है कि फोन तो नीरा जिस घर पे रहती है वहीं पर है। यहाँ पे देखा जाता है सीन कट, जहाँ पर शाम को बंकोट बंकोट यानी कि रूम की स्टेप मम वो अपने पति परमेश्वर यानी कि रूम के पापा को ऐसे उनको खुश करने की ट्राई कर रही थी और वो बोल रही थी कि मुझे अब पता चला आप उसको क्यों डिवोर्स नहीं दे रहे, मुझे अच्छी तरह से पता चल गया, अगर आप उसे डिवोर्स दोगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट प्रॉपर्टी उसके पास जाएगी ना, लेकिन एक बात सोचिए अगर वो जिंदा ही नहीं रहेगी तो किसके पास जाएगी प्रॉपर्टी, सब कुछ हमारा होगा, अगर आप चाहते हो तो मैं आपके लिए इतना कर सकती हूँ बोल के वो चिपक रही थी। अंकल जी को बड़ा गुस्सा आता है, वो सीधा उनका गला पकड़ के काफी प्यारी भाषा में बोलते हैं कि देखो जो तुम्हारा काम है इस घर में बस वही करो, इससे ज्यादा उल्टा सीधा काम करने के बारे में सोचना भी मत, क्योंकि अगर मैं ऐसे अपने पे आ गया तो तुम्हारे लिए बहुत दिक्कत हो सकती है। ऐसे भी मैंने तुम्हें यहाँ पर लीगल वाइफ बनाने के रहने का एक जो होता है ना औहदा दिया हुआ है, अगर तुमने कुछ भी उल्टा सीधा कर दिया या फिर मेरे किसी भी अपने को मारने की ट्राई भी किया, उनका हार्म करने की ट्राई भी किया ना, तो कसम से तुम कहाँ पर गायब हो के मुझे भी पता नहीं चलेगा, तुम्हारे बेटे को भी पता नहीं चलेगा, ना ही तुम्हारी बेटी को, ऐसा वो बोल देते हैं और उसके बाद चल जाते हैं। मोंगकोट को तो ऐसा लग रहा था कि उसका पोपट ही हो गया।
अब हमें अगली सीन में दिखाया जाता है रोंग और थानो वापस घर पे आते ही। ये नया वाला जगह था लेकिन काफी फैंसी टाइप का था। रोंग बोलती कि तुम्हारी अमीरी तो हर जगह पे झलक रही है, एक बात बताओ तुमने कितना पैसा कमाया है, ऐसा बोल रही थी। तभी थानो से बोलता है कि I know तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होगा, अगर कुछ भी ना हुआ तो हम लोग यहाँ पर कुछ दिन रहने वाले हैं, वरना तो हम कल यहाँ से शिफ्ट हो जाएंगे, प्लीज थोड़े टाइम तक एडजस्ट कर लेना, ऐसा वो बोल रहा था। ये सुनने के बाद रोंग बोलते कि कोई बात नहीं। थानू बोलता है कि ये सब मैं सिर्फ तुम्हारी सेफ्टी के लिए कर रहा हूँ रोंग, एक दिन तुम जरूर समझो कि क्योंकि मैं तुम्हारे लिए हमेशा की हमेशा से सिंसियर हूँ, डे वन से मेरे दिल में जो तुम्हारे लिए फीलिंग है ना वो जेन्युइन है, मैंने कभी तुम्हें झूठ नहीं बोला, ऐसा वो बोल रहा था। थानू ऐसा भी बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हूँ, और वो ऐसा मतलब इनडायरेक्टली ऐसा बोल रहा था कि तुम मेरे लिए बहुत मैटर रखती हो, मैं तुम्हें लाइक करने लगा हूँ, ये तक वो बोलने वाला था। रोंग इतना इमोशनल हो गई थी। ऐसा होता है ना कि कोई बंदा आपके सामने लव कन्फेस कर रहा है तो अब वो ऐसे हंस तो नहीं सकती, वो भी वही मूड में आ जाती है और वो टू वो बहुत स्लो स्पीड में उसके करीब जा रही होती जा रही होती है। लेकिन एंड में थानू जो मेन बात बोलने वाला था कि मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगा हूँ, लेकिन उसी टाइम पे फोन आ जाता है और रोंग झटाक से सोफे में बैठ जाती है जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो, क्योंकि वो काफी ज्यादा परेशान हो गई थी। थानू को फोन में कुछ ऐसा न्यूज मिलता है जिस बात की वजह से वो काफी परेशान हो जाता है। सो सीन शिफ्ट होता है थानू के फैक्ट्री में। वहाँ पर कुछ आग लगी हुई थी, ज्यादा तो नहीं लेकिन कुछ कुछ जगह पे। और यहाँ पर वो जब थानू और पहुंचते हैं तो कुछ लोग आके उनके घेर लेते हैं और उसके बाद बहुत अच्छा वाला फाइटिंग सीक्वेंस दिखाया जाता है। और थानू एंड में एक बंदे को बोलता है कि जाओ तुम्हारे बॉस को जाके बोलो कि इस बार मैं चुप रहने वाला बिल्कुल भी नहीं हूँ, बहुत हो गया सीधा साधा बनने का ड्रामा, मैं उसे अब नहीं छोड़ने वाला और ना ही मैं उसे अब अपने आप को हर्ट करने दूंगा, ऐसा वो बोल देता है। हमें दिखाया जाता है डोमिनिक को उसका बंदा कॉल करके ये सब बता देता है और डोमिनिक सबसे पहले तो ये पूछता है कि थानू ने तुम्हारा फेस तो नहीं देखा ना, तभी तुम्हारा वो बोलते हैं कि नहीं, और मेरे बारे में कुछ पता चला, तभी वो बोलते हैं नहीं बॉस। और वो लोग ऐसा बोल रहे थे कि शायद उनको ऐसा लग रहा है कि ये सब सोफिया का किया धरा है। हमें दिखाया जाता है सोफिया को भी सोफिया को भी सेम चीज भेजा गया था, मतलब वही थानू वहाँ पर फाइट कर रहा होता है, वो उसको देख रही होती है और उसके बाद उसे कॉल आता है किसी थीप नाम के बंदे का और वो उससे बोल रही थी मैंने देखा don't worry कुछ भी नहीं होगा, ऐसा वो बोल रही थी।
अब हमें मॉर्निंग वाला सीन दिखाया जाता है जहाँ पर रोंग उठती है और वो थानू के जगह पे देखती है, वहाँ पर नहीं था। वो उठती है, थानू का बेड के नीचे देखती है, बेड के साइड पे देखती है, वो नहीं था। उसके बाद सोचती है कि ये देखो मेरी मैरिड लाइफ। और उसके बाद अपनी मॉम को कॉल करती है, उसकी मॉम बोलती है कि तुम कैसी हो। तभी रोंग बोलती है कि मैं ठीक हूँ मॉम। और उसके बाद वो पूछती है कि थानू कैसा है, तभी वो बोलती है कि थानू भी ठीक है। और उसके बाद रोंग पूछती है कि मॉम आप क्या मुझसे कोई छुपा रही है क्या। तभी उसकी मॉम बोलती है कि तुम्हें क्यों ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ छुपा रही हूँ। तभी रोंग बोलती है कि पता नहीं इस दुनिया में सब लोग ना मेरे साथ पहले की तरह बात कर रहे हैं। तभी जो मॉम थी उनको रोंग पूछती है कि सच्ची में बताओ ना मॉम। तभी थानू के बारे में मॉम पूछ ये पूछती है कि तुम जो सवाल जानना चाहती थी वो जान पाई क्या सवाल का जवाब। तभी रोंग बोलती है कि मॉम जब मुझे एक सवाल का जवाब मिलता है ना तो वहीं पर दूसरा सवाल खड़ा होता है। मेरे साथ तो यही हो रहा है मेरे पतिदेव के साथ। ये सुनने के बाद रोंग की मॉम हंसते हुए बोलती कि बेटा यही तो मैरिड लाइफ है ना, हर दिन नई चीज सीखने को मिलेगा, ऐसा वो बोल रही थी। और उसके बाद रोंग पूछती कि आप कोई सजी नाम की लड़की को जानती है क्या? पता है वो दिखने में तो बहुत स्वीट है लेकिन बहुत स्ट्रांग भी है, बहुत ज्यादा डेयरिंग भी है। ये सुनने के बाद जो रोंग की मॉम है वो बोलती कि ये दुनिया कितनी छोटी है, सजी एक बंदी है जिसको मैं जानती हूँ, एक टाइम पे वो एक सोल्जर थी और वो बहुत ज़्यादा फियरलेस थी, ऐसा वो बोलने लगती है। सुनने के बाद रोंग बोलती कि अच्छा मॉम आप उसको जानती थी कैसे, पर जो रोंग की मॉम है वो ज़्यादा तो बता नहीं पाते। और उसके बाद रोंग बोलती कि कोई बात नहीं, आप भी मुझे आधे अधूरी चीज़ें बता रहे हैं जैसे थानू बताता है, कोई बात नहीं मैं फिर कभी पूछ दूंगी, अभी आप रेस्ट करो बोल के वो फोन रख लेती है। और उसके बाद हमें दिखा जाता है रोंग जैसे फोन रखती है वो देखती है सोफे में थानू उसके हाथ से खून आ रहा होता है और वहीं पर पड़ा हुआ था। हमें दिखा जाता है जो रोंग की मॉम थी वो एक बॉक्स में फोटो निकालती है जहाँ पर थानू, साजी और उनका फोटो था साथ में। शायद वो वही टाइम पे होगा जब जो रोंग की मॉम है वो थानू की टीचर हुआ करती थी। हमें दिखाया जाता है रोंग थानू का मलम पट्टी कर रही थी, लेकिन मलम पट्टी से ज्यादा उसे डांट रही थी, बोल रही थी कि ऐसे तो बड़े स्ट्रॉन्ग बनते फिरती हो, ये क्या बात हुई, या तो तुम्हें भागना पड़ता है या तो बॉडी पे कुछ ना कुछ निशान लेके आती हो, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, तुम अपना ख्याल नहीं रख सकते क्या, वो बोल के वो सुना रही थी सुना रही थी। और वो बोलती थी ये चोट ये चोट कैसे आई। तभी थानू बोलता है कि वो असल में फैक्ट्री में कुछ लोग ऐसे गुंडे घुस गए थे तो वही बचाते टाइम लग गए। इसे देखने के बाद रोंग बोलती है कि तुम्हें पता नहीं है क्या कर्मा नाम की भी कोई चीज होती है, आज तुम उनसे लड़ गए, कल तुम्हारे साथ फिर से बदला लेने आएंगे, तो एक कब तक चलता रहेगा, तुम्हें फिर से दूसरों से भागना पड़ेगा, इसलिए ना ये लड़ाई बड़ाई में कुछ रखा नहीं है, थोड़ा शांति वाला बात एक रास्ता होता है वो अपनाओ, ऐसा वो बोल रही थी। तभी रोंग को थानू बोलता कि क्या पता तुम मेरे लिए परेशान हो क्या। तभी रोंग बोलते कि ऑब्वियसली मैं तुम्हारे लिए परेशान होंगी ना, क्योंकि मुझे ऐसा वो बोलती ही, लेकिन इससे आगे वो बता नहीं पाती। थानू बोलता है कि क्यों, क्योंकि तभी जो रूम है उसके मलहम पट्टी को कंप्लीट करती है, उसके हाथ पे एक बार जोर से मारती है। तभी थानू बोलता है कि क्या कर रही हो, मुझे लगी है। तभी रूम बोलती है कि ताकि ना तुम्हारे दिमाग पे एक घुस पाए कि अगर दूसरी बार चोट लेके आ गए तो मैं तुम्हारा इतना मरम्मत नहीं करने वाली, तुम्हें और तोड़ूंगी, याद रहे, ऐसा वो बोलती है। और उसके बाद तभी वहां पर थानू जो ये थी वो बोला था एग्जैक्टली। तभी रूम उसके तरफ देखती है, बोलती कि हाँ तुम भी, तुम कोई दूध के दूल्हे नहीं हो, तुम भी बिल्कुल बॉस की तरह ही हो, सेम, दोनों के दोनों एक नंबर के निकम्मे लोग हो, ऐसा वो बोलती है। जो ईटे वो तो कुछ बोल नहीं पाता।
अगले सीन में दिखाया जाता है फोन असल में वार्ड के लिए ऑनियन का कुछ बना के लेके आई हुई थी, उसे पता नहीं था, उसे वो चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं, जिसके चक्कर में चक्कर में नीरा के साथ उसकी बहस हो जाती है। हमें दिखाया जाता है जो हमारा बंदा था, दोनों बंदे ना लड़े इसके लिए वो ऑनियन वाला वो टेस्ट कर लेता है। लाइफ में पहली बार उसे वो पसंद आया था, लेकिन तब तक फोन वहां से जा चुकी थी। उसे तो बड़ा गुस्सा आ रहा था, वो सोच रही थी कि नीरा की तो हर बात मानता है और मेरे तो एक भी बात नहीं मानता, मतलब वो उसे सच्ची में मेरे के साथ ट्रीट कर रहा है बोल के वो अपने आप को ऐसे कोस रही थी कि मैं क्यों आ गई यहाँ पर। और उसके बाद जाता है वार्ड जाता है फोन के पास और उसे बोलता है कि मैं ऐसा चाहता हूँ कि तुम उसके साथ ना लड़ो, मुझे नहीं पता तुम दोनों के बीच में क्या हुआ है, लेकिन मेरे घर में ऑलरेडी बहुत प्रॉब्लम है, फोन ऐसा वो बोल के वहां से चला जाता है। हमें दिखा जाता है अगले सीन में जब वार्ड घर से चला गया था तो नीरा चल जाती है वार्ड के रूम में और वहां पर वो फोन का बायोडाटा सी वी वाला देख रही होती है। हमें दिखा जाता है अगले सीन में जो थानो था उसे पुलिस वाले ऐसे इंटरोगेशन कर रहे थे कि मतलब कल आपकी फैक्ट्री में वो सब हुआ, आपको किसी पे डाउट है, ब्ला ब्ला ब्ला। और यहाँ पर थानू वही यूजुअल वाला आंसर करता है कि मैं तो बिजनेस करता हूँ, तो अब मुझे नहीं पता कौन मेरे बारे में क्या सोचता है और कौन मेरे बारे में क्या क्या प्लान कर रहा है, मैंने तो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, तो वो आपका काम है सच पता लगाना, मेरा नहीं, ऐसा वो बोल रहा होता है। और वो किसी का भी नाम नहीं लेता जिस पे उसका डाउट था। लेकिन यहाँ पर जो इंटरोगेशन कर रही होती है ना, वो उसका नाम थीप है और सोफिया भी किसी थीप नाम के बंदे या बंदी से बात कर रही थी, तो ऑडियंस हम समझ सकते हैं कि शायद ये वही बंदी है। हमें देखा जाता है रूम बाहर वेट कर रही होती है और जो थीप थी वो बाहर आती है, उन लोगों से बातें करती है और वो बोलती है कि अगर कुछ भी पता चले तो प्लीज़ बता देना, कुछ भी आइडिया हो, कुछ भी डाउट हो। और वो उसे बोला था ठीक है। और उसके बाद वो उसे बहुत अच्छे से बात कर रही थी और जैसे रूम को देखती है पूछती है ये कौन है, तभी वो बोलती है कि थानू बोलता है ये मेरी वाइफ है। और जो थी थी वो दो बार बोलती है कि आपसे फिर से मुलाकात होगी, रोंग ऐसा वो बोल रही थी। हमें देखा जाता है वो जाती है, उसके बाद रोंग अभी भी थानू से वही बोल रही थी कि तुम्हें लड़ाइयाँ नहीं करनी चाहिए, I hope तुम पुलिस को ये चीज़ हैंडल करने दोगे ताकि तुम्हारी लाइफ थोड़ी पीसफुल रहे, ऐसा वो बोल के उसे कन्विंस करने की ट्राई कर रही होती है। थानू बोला था ठीक है। और ये सुनने के बाद रोंग फिर से उसे एक बार बोलती है पतिदेव अब घर चले, बोल के वहां से उसे लेके चली जाती है। हमें दिखाया जाता है अगले सीन में वार्ड को, वार्ड गया हुआ था जो थानू ने काम दिया था ना उसे उसी बात के लिए तो एक बहुत बड़ा डीलर था, उसे ना ऑलमोस्ट सारे ऐसे इलीगल काम करने वाले लोगों के बारे में पता है। ऐसा होता है ना कि उसका फोटो देख के वो सारी हिस्ट्री बता सकता है। तो ऐसा ही कोई बंदा था जो बहुत ज़्यादा डीलिंग भी किया करता था बिजनेस में, और वाट उससे मिलने के लिए गया हुआ था थानू के तरफ से। और वो कुछ लोगों का फोटो दिखाता है और वो पूछता है कि थानू इनके बारे में जानना चाहता है और थानू को इन सब इलीगल बिजनेस से दूर जाना है, इसीलिए वो ट्राई कर रहा है। ये सुनने के बाद वो बंदा थानू के इलीगल बिजनेस से दूर जाने से कुछ खास कुछ था नहीं, और उसे बोल रहा था कि अगर वो मुझसे डायरेक्ट मिलना चाहता है तो मैं उसे सब कुछ बता दूंगा, लेकिन अगर इस तरह से किसी और को भेजेगा, किसी असिस्टेंट को भेजेगा तो वो अच्छा नहीं होगा, मेरे लिए इंसल्ट है और मैं किसी और से डीलिंग कर दूंगा, ऐसा वो बोल रहा होता है। और उसके बाद वाट को अंदर आने के लिए बोल देता है। यहीं पर एपिसोड नंबर बारह खत्म हो गया। आप लोग प्लीज मुझे ये जरूर बताना कि आपको ये ड्रामा कैसा लग रहा है, उस हिसाब से मैं भी इंटरेस्टिंग वे में इसको एक्सप्लेन कर पाऊँ। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एपिसोड एंड करने से पहले बता दूं गाइस, देखो जैसे कि एपिसोड नंबर बारह तक मैंने एक्सप्लेन कर दिया, सो अब एपिसोड तेरह के बाद तो कोई सबटाइटल नहीं है, तो मैं ट्राई जरूर करूंगी कि आप लोगों के लिए बहुत अच्छे से एक्सप्लेन ला पाऊँ। I hope मैं ज़्यादा डायलॉग इंक्लूड ना कर पाऊंगी, लेकिन सीन समझने में इतनी दिक्कत नहीं होने वाली है। और इसके टोटल एपिसोड है ट्वेंटी एट, जो मैं बहुत जल्द खत्म करूंगी। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching.